हेलो स्टूडेंट, मेरा नाम है प्रदीप और आप देख रहे हैं special channel Nexgen computer training classes. मैं आज के क्लासेस में बात करने वाला हूं, अगर आप Bihar beltron का आप तैयारी कर रहे हैं तो ये क्लासेस आपके लिए कुछ खास होने वाला है। सब दिन के तरह आज मैं एक क्लास में लेकर आया हूं Bihar beltron का पीवाई को क्यू क्वेश्चन स्टूडेंट। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। पिछले क्लास में थर्टी तक हम लोग कर चुके थे और आज हम लोग थर्टी वन से लेके सिक्सटी तक आप लोग करेंगे और बताइएगा कि आपने टोटल कितना क्वेश्चन, कॉपी और पेन लेकर बैठ जाइए, अब बताइएगा टोटल कितना में कितना क्वेश्चन आपने सही किया स्टूडेंट। ठीक है, तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए, अगर हम एक चीज़ बता देना चाहते हैं कि अगर आप Bihar beltron का तैयारी कर रहे हैं और इस चैनल पे नए हैं तो आप इसमें बहुत अच्छे से आपका तैयारी हो जाएगा इस चैनल पे स्टूडेंट, क्योंकि काफ़ी कम से कम सत्तर से अस्सी घंटा का कंटेंट बेहतरीन ढंग से बनाया हुआ है। आप चेकआउट करिए और हर वीडियो को लास्ट तक देखिए एकदम, है ना। शॉर्टकट कोई भी चीज़ का नहीं होता है, ध्यान दीजिए। यहाँ पे कुछ बच्चा बोला है सो इम्पॉर्टेंट है वो बता दीजिए, नहीं वो आपका एग्जाम का दस दिन पहले रहेगा ना, उस टाइम आपको बता देंगे। फिलहाल मैं जो भी बता रहा हूँ उसको आप ध्यान दीजिए, नहीं तो शॉर्टकट के चक्कर में शॉर्टकट बन जाइएगा। बात समझ में आ रहा ना? अभी जितना क्वेश्चन अभी दो महीना एक महीना रगड़ना है रगड़िए, वही आपका काम में आएगा। <coughs> क्योंकि क्वेश्चन आपको जितना रगड़ा हुआ रहेगा वही क्वेश्चन बार बार रिपीटेड आएगा। कंप्यूटर में क्या होता है ना, कंफ्यूज कर जाते। कैसे? क्योंकि प्रैक्टिकल से क्वेश्चन आना वो चीज याद नहीं हो पाता है। चलिए हम स्टार्ट करते हैं, टाइम ज्यादा नहीं लेंगे आप लोग से। पहला क्वेश्चन आप लोग जवाब दीजिएगा स्टूडेंट। पहला क्वेश्चन आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे जवाब दीजिएगा। सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन सी वर्कशीट में एक क्षेत्र से फॉर्मेटिंग को कॉपी करने कॉपी करके दूसरे क्षेत्र में लागू करने की विधि है। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है कि एक वर्कशीट, तो वर्कशीट का मतलब ये हो गया एक्सेल से क्वेश्चन है, है ना। सबसे पहले तो ये पहचानने के लिए आपको आना चाहिए ये जो क्वेश्चन है कौन सा टॉपिक से है, है ना, कि कंप्यूटर फंडामेंटल से है, वर्ड से है, एक्सेल से है। एक्सेल मतलब स्प्रेडशीट भी बोल दिया तो एक्सेल ही बोला जाएगा, ठीक है।
एक मिनट, है ना। उसके बाद Powerpoint से है या ऑपरेटिंग सिस्टम से है स्टूडेंट, या इंटरनेट से है, तो ये सब चीज़ को आपको ध्यान देना सबसे पहले ये। तो ये एक्सेल से है, वही बोला है कि निम्नलिखित में से कौन सी वर्कशीट में एक क्षेत्र, मतलब एक क्षेत्र मतलब एक एरिया से फॉर्मेटिंग को कॉपी करके दूसरे क्षेत्र में लागू करना, फॉर्मेट को कॉपी करना, इस चीज को आप ध्यान दीजिए। You can not a text, text को कॉपी करने की बात नहीं हो रहा है, फॉर्मेट। तो यहाँ पे थोड़ा सा इंग्लिश भी पढ़ लेते हैं। Which of the following is a method of copy formatting from one place, है ना, one field in a worksheet and applying it to another field. मतलब एक फील्ड से फॉर्मेट को कॉपी करके दूसरे फील्ड में कैसे अप्लाई करना है, तो इसमें से कौन सा ऑप्शन होगा, सॉर्ट, फिल्टर और एक्सेल। हाँ तो है ना, एक्सेल में फॉर्मेटिंग में कॉपी और अप्लाई करने के लिए कोई तरीका नहीं है ना, ना ये तो नहीं, ये है स्टूडेंट, ये देखो फॉर्मेट पेंटर। शॉर्टकट की क्या होता है पता है, फॉर्मेट पे शॉर्टकट की नहीं बोला है, लेकिन मैं लिख देता हूं, control plus shift plus C होता है। <coughs> समझ में आया? फॉर्मेट पेंटर का काम क्या होता है, फॉर्मेट को कॉपी करने के लिए। अब बोलिएगा कुछ बच्चे को बोरिंग ये लगेगा, जब हम इसका प्रैक्टिकल करके दिखाएंगे तो लोगों को लगेगा कि सर काहे ला बता रहे हैं ना, हम बताएंगे स्टूडेंट। क्यों बताएंगे? क्योंकि हो सके पूछ देगा कौन सा ग्रुप में है, एग्जैक्ट उसका काम क्या, थोड़ा सा घुमा के, तो अगर काम करके जब दिखा देंगे तो कहीं ना कहीं बच्चे का दिमाग में सेट रहता है। तो सबसे पहले एक्सेल को खोलिए आप, जिसका प्रैक्टिकल हो सके मैं बताऊंगा, ठीक है ना। मेरा पढ़ाने का यही तरीका है स्टूडेंट। <coughs> सबसे पहले यहाँ पे नेम ऑफ अ स्टूडेंट, जिनको आता है थोड़ा सा थम लीजिएगा, जिनको नहीं आता है थोड़ा सा एकदम केयरफुली देखिएगा। जैसे इसको साइज बोल्ड कर दिया यहाँ पे, इटालिक अंडरलाइन मान लो कि यहाँ पे कर लिए, ठीक, कुछ भी हम कर लिए स्टूडेंट। अब इसको हम कलर भी कर ही लेते हैं। अब यहाँ पे जैसे यहाँ पे कुछ टाइप करते हैं, नेम ऑफ मान लो लेते हैं P R O D U C T, तो हम चाहते हैं कि जैसा स्टाइल में, जैसा कलर में, जैसा साइज में है ना, जैसा फॉर्मेट में यहाँ पे लिखा हुआ है बच्चे, वहाँ भी ऐसा करना। तो एक तो तरीका है कि जितना काम उसमें किए हैं उतना काम इसमें एक एक करके करना होगा, और दूसरा क्या तरीका है, बस उस पर कर्सर को रखिए और यहाँ पे एक ऑप्शन है फॉर्मेट पेंटर, दिख रहा है आपको, थोड़ा सा जूम करके देख लीजिए, that is called format painter. ये कौन सा ग्रुप में रहता है, क्लिपबोर्ड ग्रुप में। कौन सा मेनू में रहता है, होम टैब में, ठीक है। तो ये ऐसे आप क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे इसमें क्लिक कर दीजिए, है ना।
हो सकता है बच्चे कि वहां पे देखो फॉर्मेट कॉपी हो गया ना, मतलब क्या तरीका है कि बस इसमें क्लिक कर दीजिए, फॉर्मेट पेंटर को लीजिए और यहाँ पे जाके अप्लाई कर दीजिए। एक मिनट क्लिक करिए यहाँ पे और यहाँ पे क्लिक पेस्ट कर दीजिए। हो सके आपसे पूछ देगा अप्लाई करने का विधि क्या है, तरीका क्या, चारों तरीका दे दिया जाए। तो ये मत सोचिए बच्चे कि हमको रट के जाना है, नहीं, थोड़ा बहुत सीख के जाइए। मैं एकदम बहुत जेन्युइन तरीके से बताने का कोशिश करता हूँ, ठीक है। हाँ, हालांकि मेरा वीडियो लंबा हो जाता है, ये मैं मानता हूँ, इसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। निम्नलिखित में से कौन सा प्रिंटर कार्बन फॉर्म्स का उपयोग करता है, बताइए। Which of the following printers use for carbon form. <coughs> थोड़ा सा खांसी उसी भी है <coughs> तो माफ करिएगा, कभी कभी हम। बताइए स्टूडेंट इसका सही आंसर क्या होगा? Which of the following printer use for carbon form. तो यहाँ पे जो होगा लेजर प्रिंटर होगा। क्या होगा स्टूडेंट यहाँ पे? लेजर प्रिंटर, ठीक है। चलिए ये कंप्यूटर फंडामेंटल से ही क्वेश्चन था, चलते हैं आगे बढ़ते हैं। ms word से क्वेश्चन बताइए, फटाफट जवाब दीजिए। सभी का कमेंट सेक्शन मैं चेक करता हूं स्टूडेंट। ms word 2016 में प्रिंट फंक्शन किस मेनू के तहत उपलब्ध है, बताइए। ms word 2016 में प्रिंट फंक्शन किस मेनू के तहत उपलब्ध है? ms word में प्रिंट फंक्शन किस मेनू के तहत उपलब्ध है, बताइए। File menu, review menu, view menu और उसके बाद है लेआउट मेनू। तो प्रिंट फंक्शन जो है ना फाइल मेनू में मिल जाएगा। यहाँ पे स्टूडेंट कहाँ मिलेगा? फाइल मेनू में। आप ms word को खोलिए और ms word में आप जैसे खोलेंगे तो आप फाइल मेनू में जाएंगे तो ये प्रिंट फंक्शन मिल जाएगा, ठीक है। अच्छा ये बताइए प्रिंट फंक्शन कौन सा मेनू में होता है? फाइल मेनू। इसका शॉर्टकट की क्या होता है? तो कंट्रोल पी होता है। ये सब क्वेश्चन है, ये सब एकदम जवान पे होना चाहिए स्टूडेंट, दिमाग में नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन जवाब दीजिए फटाफट फटाफट खटाखट। लेजर प्रिंटर में छवि को किसके द्वारा कागज पर आंतरित किया जाता है? क्या बोला? In laser printers the image is transferred to paper by whom. किसके द्वारा? जैसे होता है ना लेजर, एक इंकजेट प्रिंटर होता है और एक होता है लेजर प्रिंटर, तो कैसे छपता कैसे वो पूछ रहा है। तो बताइए स्टूडेंट, आप चारों विधि दिखा देते हैं, टोनर के द्वारा, ड्रम के द्वारा, लेजर के द्वारा, रोलर के द्वारा। लेजर प्रिंटर में ड्रम, ड्रम समझते हैं, ड्रम में पाउडर डाला जाता है, लेजर वाला में, इंकजेट वाला में तो इंक डाला जाता है, लेकिन यहाँ पे जो है लेजर प्रिंटर में पाउडर डाला जाता है और ड्रम में डाला जाता है, ऐसा करके शायद देखे होंगे आप, तो ये ड्रम हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इंटरनेट पर मेलिंग लिस्ट सेवा का उपयोग किसके लिए किया जाता है? On the internet what is the mailing list service use for, किस लिए किया जाता है <coughs> बताइए। I am waiting, बताइए स्टूडेंट। यहाँ पे चारों ऑप्शन यहाँ पे आपके सामने है। देखो सबसे पहले क्या बोला, इंटरनेट प्रयोक्ताओं से संगठन समूहों को ईमेल के माध्यम से समान जानकारी साझा करने के लिए, to send electronic message by the internet, ये सबसे सटीक आंसर है। कोई भी मैसेज सेंड करना इलेक्ट्रॉनिक मैसेज तो ये, तो इसका सही आंसर यही होगा। ये बोला to share the general information, कोई भी इंफॉर्मेशन शेयर कर सकते हैं, <coughs> जनरल इंफॉर्मेशन, कोई भी इंफॉर्मेशन शेयर कर सकते हैं, लेकिन इलेक्ट्रॉनिक मैसेज के जरिए, तो ये सही आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट क्या है बताइए, निम्नलिखित में से कौन सा वर्कबुक की सुरक्षा मतलब वर्कबुक प्रोटेक्शन से संबंधित नहीं है, बताइए। मतलब एक्सेल का क्वेश्चन है, ये बोल रहा है कि बताइए कौन सा वर्कबुक, वर्कबुक मतलब बताए थे ना, collection of many worksheet that is called workbook. तो बोल रहा है कौन वर्कबुक प्रोटेक्शन से संबंधित नहीं है, प्रोटेक्ट करंट शीट है ना, inspect document, workbook structure, encrypt with password. बताइए ये कौन से संबंधित नहीं है। देखो ये जो खास लग रहा है कि वर्कबुक बोल रहा है, ध्यान से समझिए, वर्कबुक जैसे बोल रहा है तो एक्सेल के बाद कहीं ना कहीं कर रहा है, ठीक है। और इसमें जो है ना प्रोटेक्ट करंट शीट, अगर नहीं भी क्वेश्चन आता तो कैसे देखिए पकड़िएगा, worksheet structure, encrypt with password, लेकिन यहाँ पे दे दिया डॉक्यूमेंट, तो ये तो नहीं ना है, डॉक्यूमेंट मतलब ms word में पहुंचा दे रहा है, तो ये सही आंसर हो जाएगा। क्या बोला कि कौन संबंधित नहीं है, तो क्या है, इंस्पेक्ट डॉक्यूमेंट संबंधित नहीं है। थोड़ा सा हम कलर बदल लेते हैं, कलर से बहुत दिन से हम लिख रहे हैं, ठीक है। चलिए तो इसका सही आंसर क्या होगा, सेकेंड नंबर। तो ये आपका इन, है ना, इंस्पेक्ट डॉक्यूमेंट संबंधित नहीं है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं यहाँ पे।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, जवाब दीजिए। पहले क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए, कोई बात नहीं लेट से ही जवाब दीजिए, लेकिन क्वेश्चन पढ़िए। <coughs> हड़बड़ाते बहुत है, बात समझ में आ रहा है। एग्जाम में अक्सर बच्चे हड़बड़ा जाते हैं, हड़बड़ाना नहीं है, पहले क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है। देखो कहाँ पे मैनेज टाइम होगा, पढ़े हुए रहेंगे ना तो जो क्वेश्चन फास्ट बन, मतलब जो क्वेश्चन आपको आएगा ना वो फास्ट बन जाएगा, एक मिनट भी नहीं लगेगा, पंद्रह सेकंड में बन जाएगा। लेकिन जो क्वेश्चन मतलब थोड़ा सा लग रहा है कि कंफ्यूजन है, उसको दो तीन बार रीड करना पहले, एक बार में नहीं आंसर, तब भी नहीं हो रहा तो उसको स्किप करके आगे बढ़ना, फिर टाइम बचेगा तब बनाना। ऐसे करना है एग्जाम में किसी भी। <coughs> एक एक्सेल स्प्रेडशीट में फार्मूला में आर्ग्यूमेंट्स को अलग अलग करने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? यहां पे क्या बोला, which of the following is used to separate argument in a formula in an Excel spreadsheet. बताइए, सेपरेट मतलब अलग अलग करने के लिए किसका यूज किया जाता है, जवाब दीजिए। तो ये कॉमा का यूज करता है। नहीं, जैसे मान लीजिए कि आपको क्या करना रहता है, जैसे आप कोई मान लीजिए कि काउंट का ही फंक्शन लगाते हैं, तो इक्वल टू ऐसे करते हैं, काउंट लिखते हैं, आपका जैसे काउंट if ही लिख दिए, और यहाँ पे जैसे लिखते हैं बी टू से लेकर बी टेन तक, ठीक। तो ये तो एक रेंज हो गया। कॉमा किसको गिनना है, तो मान लो कि मेल कैंडिडेट को गिनना, तो ये देखो, तो ये किससे आपने सेपरेट किया, कॉमा से। किससे किया, कॉमा से। तो ये सही आंसर कॉमा। सेपरेट मतलब अलग करना है ना। चलिए, एकदम बहुत बच्चा की तरह पढ़ाते हैं स्टूडेंट, और ऐसे पढ़िएगा एग्जाम हंड्रेड परसेंट निकलेगा। तब भी नहीं निकल रहा है तो आपका मेहनत में थोड़ा सा कमी तो है स्टूडेंट, बुरा मत मानिएगा, हम जो परफेक्ट ही बता रहे हैं। यदि आप ms excel में एक टेक्स्ट बॉक्स सम्मिलित करना चाहते हैं, ठीक है, एक टेक्स्ट बॉक्स को क्या करना चाहते हैं, मतलब इंसर्ट करना चाहते हैं, तो आप इसे डैश में पाएंगे। कहां पाएंगे, क्या बोला, if you want to insert text book in MS Excel, if sorry you will find it in, क्या फाइंड करेंगे, ठीक है ना, चार्ट, शेप, सिंबल, है ना, एड सीन। बताइए, यदि आप ms excel में एक टेक्स्ट बुक्स इंसर्ट करना चाहते हैं, टेक्स्ट बुक बॉक्स में, टेक्स्ट बॉक्स में क्या बोला है यहाँ पे, टेक्स्ट बॉक्स इंसर्ट करना चाहते हो तो आप इसे क्या पाएंगे? तो यहाँ पे इसका जो सही आंसर हो जाएगा स्टूडेंट, यहाँ पे शेप, शेप के मदद से हम यहाँ पे यूज कर सकते हैं, ठीक है ना। ms excel में अगर मान लीजिए कि टेक्स्ट बॉक्स इन इंसर्ट करना चाहते हैं तो शेप के मदद से हम लोग कर सकते हैं। यहाँ पे ms excel में जाइए, इंसर्ट में जाइए, शेप है ना, यहाँ पे इंसर्ट में शेप यूज करके कर सकते हैं, ठीक है ना। इस तरीके से यूज कर सकते हैं। तो वही बोल रहा है nine ten thirty nine number question है, क्या बोला है, पढ़िए इसको, पढ़िए फटाफट जवाब दीजिए। यदि आप एक ही बार में दर्जनों या सैकड़ों कॉलम, क्या बोला, जब यदि आप एक ही बार में दर्जनों या सैकड़ों कॉलम और पंक्तियों को ऑटो फिट करना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे। सबसे पहले पूछा क्या यहाँ पे कि यदि आप एक ही बार में, मतलब एक एट वंस टाइम दर्जनों या दर्जनों मतलब बारह या हंड्रेड कॉलम हो या हंड्रेड रो और पंक्तियों को आप क्या करना, ऑटो फिट मतलब ऑटोमेटिक कंटेंट के हिसाब से फिट करना चाहते हैं, तो बताइए आप क्या करेंगे। If you want to auto fit है ना dozens and hundreds of columns and row at once, what do you do, what would you do, बताइए। तो यहाँ पे क्या आंसर होगा? सबसे पहले देखिए, सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पे बोला प्रेस कंट्रोल ए, उसके बाद to select your entire spreadsheet, है ना, उसके बाद पूरे सीट सेलेक्ट हुआ, then double click any row और boundary of auto fit each row in column in the spreadsheet. हाँ, ये सही आंसर बोल रहा है यहाँ पे कि देखिए आप जैसे मान लीजिए आपके पास डेटा है, कंट्रोल ए कर देंगे तो ये तो सारा सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद क्या करेंगे, इंटायर स्प्रेडशीट सेलेक्ट होगा, then double click any row या अथवा कॉलम बाउंड्री, कॉलम के बाउंड्री पे क्लिक करेंगे to auto fit each row और auto fit column is in the spreadsheet. बस समझ में आ रहा ना? ऑटो फिट का मतलब क्या हुआ, ऑटोमेटिक फिट हो जाता। जैसे देखिए मान लो वन लिखते हैं और टू लिखते हैं और इसको हम सेलेक्ट करके हम यहाँ पे ड्रैग करके यहाँ पे यहीं तक पहुँचा देते हैं डेट तक। अब इसको सेलेक्ट करना तो कंट्रोल ए से ऑल सेलेक्ट कर दो यहाँ पे, ठीक है ना। अब यहाँ पे इस बाउंड्री पे डबल क्लिक कर दो, सॉरी यहाँ पे लास्ट वाला पे है ना, यहाँ पे कंट्रोल ए नहीं हुआ था। अब किसी बाउंड्री पर डबल क्लिक करो, देखो ऑटोमेटिक फिट हो गया कि नहीं। हम देखो क्या किए थे, यहाँ पे रख के कंट्रोल ए, कहीं भी रख के, बाहर में रख के कंट्रोल ए करेंगे, पूरा सेलेक्ट हो गया, और किसी एक पे डबल क्लिक कर देंगे, ऑटोमेटिक फिट हो जाएगा। ये तरीका है, ठीक। चलिए तो ये आपका सही आंसर ये हो जाएगा, है ना। चलिए अब आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट, यहाँ पे चालीस नंबर क्वेश्चन बताइए, प्रोटेक्ट की हुई वर्कशीट, क्या बोला है, प्रोटेक्ट की हुई वर्कशीट के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? Which of the following statement is true regarding protected worksheet? मतलब जिसमें हम पासवर्ड लगाए हुए हैं उसके वर्कशीट के दौरान कौन सा स्टेटमेंट सही है। यहाँ पे चारों स्टेटमेंट इस प्रकार है, बताइए। पहला है you can protect the structure of the worksheet, ठीक है ना। दूसरा है in a protect worksheet any user can edit, no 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 no, if you forget the password Excel open the worksheet even without entering the password, no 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 no, the password is always character five character. ऐसा तो कुछ नहीं बोला यहाँ पे कि पांच कैरेक्टर का ही होना चाहिए। इसका सही आंसर जो होगा you can protect the structure of the workbook, है ना। आप कार्य पुस्तिका की संरचना को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? प्रोटेक्ट कर सकते हैं। इसका सही आंसर फर्स्ट वाला, you can protect the structure of the workbook. Workbook का स्ट्रक्चर को आप क्या कर सकते हैं? प्रोटेक्ट कर सकते हैं। ये इसका सही आंसर है, यही आंसर, ये चारों में यही आंसर है। ऐसा पांच कैरेक्टर का ऐसा कोई नहीं, तीन ही कैरेक्टर का पासवर्ड डाल सकते हैं। ये बोल रहा है कि if you forget the password तो ऑटोमेटिक खुल जाएगा, ये भी तो गलती है ना, बोल रहा है पासवर्ड भूलने के बाद नहीं ऑटोमेटिक खुलता है। और दूसरा वाला बोल रहा है कि एक प्रोडक्ट, एक प्रोटेक्ट की हुई सीट में कोई भी उपयोगकर्ता सामग्री सम्मान, मतलब संपादित कर सकता, मतलब उसको एडिट कर सकते हैं। तो ये भी तो कोई प्रोटेक्ट कर दिए तो कैसे वो पासवर्ड लगा, यही आंसर सही होगा, है ना। चलिए ऐसे भी ध्यान देना आपको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, थोड़ा सा मेरा तबीयत डाउन है स्टूडेंट, लेकिन फिर भी आप लोग के लिए मैं पिछले दिन ही गया था, पटना सेंटर दिया था मैंने, तो छपरा सेंटर दे दिया था। स्टेट का मेरा एग्जाम था, ठीक है ना, उसीलिए मैं पूछ रहा था कि छपरा से कौन-कौन है। बिहार में काफ़ी और भी ज़्यादा गर्मी है। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं है, बताइए। Which of the following is a not an application software, बताइए। देखिए आप एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कौन नहीं है, तो यहाँ पे देखिए डेटाबेस जो है ना, देखिए ध्यान दीजिएगा, ऑपरेटिंग सिस्टम तो एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं है, कतई नहीं है। इंटरनेट ब्राउजर है ना, एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है ना है। वर्ड प्रोसेसर ये भी एक एप्लीकेशन, और वर्ड प्रोसेसर का मतलब ms word की बात कर रहा है। इंटरनेट ब्राउजर एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, और पहले समझो ये किसको बोलते हैं। It do our work that is called application software, जिसमें हम लोग कोई काम कर सकते हैं, हम कोई काम कर, एक यूजर कोई काम कर सकता है। तो देखो ऑपरेटिंग सिस्टम में कोई यूजर काम नहीं करता है, वो कंप्यूटर सिस्टम के लिए जरूरी है। You can not से कि ये यूजर के जरूरी है। बात समझ पा रहे हैं यहाँ पे? तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर इंटरनेट का ब्राउजर को कौन यूज करता है? यूजर यूज करता है। वर्ड को कौन यूज करता है? यूजर यूज करता है। ये कोई ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं। डेटाबेस को कौन यूज करता है? अपलिट है ना, यूजर यूज करता है। लेकिन ऑपरेटिंग सिस्टम ये हम लोग के पर्पज से नहीं है, ये कंप्यूटर को चलाने के पर्पज से। तो you can say कि कंप्यूटर में एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कौन नहीं है, तो ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, है ना। चलिए, तो इसका सही आंसर थर्ड नंबर हो जाएगा। जवाब दीजिए। नेक्स्ट नंबर बताइए, बताइए स्टूडेंट। <coughs> थोड़ा सा आज चिल्ला नहीं पाऊंगा जोर जोर से। मेलिंग में एड्रेस ब्लॉक निम्नलिखित में से किससे घिरा होता है, बताइए। क्या बोला कि मेलिंग में, मेलिंग होता है ना, इंसर्ट मर्ज फील्ड जब करते हैं तो किससे घिरा हुआ होता है, बताइए। देखिए जैसे आप जाते हैं ms word को खोलते हैं, विंडो प्लस are करते हैं, विन वर्ड, एक मिनट देखिए बताते हैं, ध्यान दीजिएगा, थोड़ा सा टाइम लगेगा लेकिन हम बताना चाह रहे हैं। मेलिंग टैब में जाइए, हम यहाँ से पहले से एक डॉक्यूमेंट बना के रखे थे, सॉरी बना के रखे थे, इसको हम देख लेते हैं। आईडी कार्ड, ये देखो, जैसे हम यहाँ पे क्लिक करते हैं ना तो किससे घिरा हुआ होता है बताओ, किससे घिरा हुआ बताओ।
ये इस डबल कोट से है कि नहीं, इस तरीके से है ना, और एक इधर से भी है, तो वही बोला किससे देख रहे कैसा क्वेश्चन है, तो ये सही आंसर हो जाएगा। ठीक, क्या समझ में आया, डबल कोट से, तो ये थर्ड नंबर सही ऑप्शन है। तो वही बोल रहा है कि मेलिंग ऑप्शन में जो रहता है, ये कैसे दे-, देखते होंगे ना, इंसर्ट मर्ज फील्ड आप जब लेते होंगे तो ये देखो कैसे घिरा हुआ है, देख रहे कैसा क्वेश्चन है, बताइए रटने वाला क्वेश्चन है नहीं, समझने वाला क्वेश्चन है। जितना ज़्यादा क्वेश्चन करिएगा और नहीं तो फिर अच्छा से एक मेनू में क्या क्या कैसे ऑप्शन है तो आप कर सकते हैं। बहुत सारे ऐसे हैं स्टूडेंट कि मेरा वीडियो को या मेरा क्लासेस को बोल सकते हैं कैफ़े वाला देखते हैं और उनको ये चीज़ें बहुत अच्छे से समझ में आएगा, है ना। क्यों? क्योंकि एमएस वर्ड में वो काम करते हैं और नहीं तो कोई ऑफिस में काम करे। तो स्टूडेंट लाइफ में क्या है ना कि ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो देखना पड़ेगा उनको, या कोई क्लासेस चला रहे हैं तो वो देखेंगे तो और भी अच्छे से समझ में आएगा, क्योंकि वो दिन भर वो सब चीज़ को देख रहे हैं। बात समझ में आया? लेकिन आप स्टूडेंट एज हैं तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करना, क्योंकि प्रैक्टिकल से क्वेश्चन याद करना मुश्किल है, और अगर याद भी किसी तरह कर लेते हैं तो थोड़ा सा स्टेप चेंज करेगा, फंस जाइएगा आप यहाँ। चलिए, तो इसका सही आंसर ये हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए, जवाब दीजिएगा स्टूडेंट। किसी फाइल को व्यवस्थित, है ना, व्यवस्थित मतलब ऑर्गेनाइज करने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है, बताइए। मतलब which of the following is used to organize a file. Organize a file मतलब अच्छे से रखने के लिए तो हम कोई फोल्डर का यूज करते हैं ना, फोल्डर में ही ना कोई व्यवस्थित करके फाइल रखते हैं। तो इसका सही आंसर क्या होगा, ये देखिए आप ध्यान से समझिए, एक लॉजिक भी लगाइए कि रिसाइकल बिन तो डिलीटेड आइटम का स्टोर करने का काम करता है, तो ये होगा नहीं। मेनू बार में तो सारा फीचर्स रहता है, टास्क बार में नीचे रहता है तो समझ ही रहे, तो फोल्डर में रहता है, है ना। तो इसका ऑर्गेनाइज फाइल कहाँ रहता है? अच्छा एक चीज आप जवाब दीजिएगा, इसका सही आंसर ये होगा कमेंट सेक्शन में। हम पता है कुछ कुछ क्वेश्चन पढ़ाते हैं ना तो आपको हम आपके ऊपर छोड़ते हैं। फाइल बेसिक चीज है, फाइल और फोल्डर में क्या डिफरेंट है, कमेंट सेक्शन में हमको जवाब चाहिए, मैं सभी का कमेंट पढ़ूंगा। फाइल और फोल्डर में क्या अंतर है, बहुत अच्छा एग्जांपल देके आप समझा सकते हैं, या नहीं तो फिर अच्छे से डेफिनेशन आप बता सकते हैं। ठीक है, मैं उम्मीद करूंगा कि जितने भी बच्चे अभी वीडियो को देख रहे हैं, क्लासेस को देख रहे हैं या फ्यूचर में देखेंगे, तो प्लीज़ इसको रिप्लाई जरूर दीजिएगा, है ना।
तभी हम समझेंगे थोड़ा सा क्लियर। देखो कभी कभी क्या होता है ना, छोटा छोटा चीज में गड़बड़ हो जाता है, तो उसको ध्यान देना। अब हम किसी पीढ़ी, पीढ़ी बोले तो जनरेशन के कंप्यूटर का उपयोग कर रहे हैं। What generation of computer are we using now, मतलब कौन से जनरेशन का भी कंप्यूटर यूज कर रहे हैं, बताइए बताइए। तो ये आपका फिफ्थ जनरेशन, कौन से जनरेशन का कंप्यूटर अभी यूज कर रहे हैं स्टूडेंट यहाँ पे, फिफ्थ जनरेशन। अच्छा बताइए बच्चे कि फिफ्थ जनरेशन में कौन सा टेक्नोलॉजी यूज हो रहा है, कमेंट सेक्शन में बताइए। क्या हम बता दें, बता देते हैं। यू एल एस आई, जिसका फुल फॉर्म होता है ultra large scale integrated. Fourth generation में क्या यूज होता है, तो वी एल, सॉरी लिखा नहीं रहा, लगता है चार्जर कर, V L S I, V L S I, very large scale integrated. अच्छा ये बताइए बच्चे कि यहाँ पे पूछ देता कि फर्स्ट जनरेशन में कौन सा टेक्नोलॉजी यूज होता था, तो क्या बताइएगा, तो वैक्यूम ट्यूब। ये याद रखिएगा बच्चे लोग, ऐसा ऐसा भी क्वेश्चन पूछेगा। देखो हम चाहते हैं ना कि आप लोग इस बार गलती ना करें। जब बच्चा बोलता है कि सर मैं दो नंबर से छूट गया था, मेरा सत्ताईस नंबर आया था, तो हम सोचते हैं कि ना इस बार बच्चा को गलती नहीं होना चाहिए। जो भी बच्चे बैठे हैं कि नहीं सर के भरोसे मेरा एग्जाम निकल जाएगा, पढ़ाई कर रहे हैं, तो प्लीज़ प्लीज़ आप लोग का एग्जाम हंड्रेड टेन परसेंट निकलेगा। ठीक है, हंड्रेड टेन परसेंट निकलेगा, क्योंकि जो बच्चे का टेस्ट में बीस नंबर, अठारह नंबर, तेरह नंबर आ रहा है, अब उसका हम देख पा रहे हैं कि उनका पैंतीस नंबर, अड़तीस नंबर, बयालीस नंबर तक पहुंच रहा है। तो प्लीज़ प्लीज़ हम आप लोग को बोलेंगे कि आप लोग भी मॉक टेस्ट जरूर दीजिए, और मॉक टेस्ट देने से उनका बहुत सुधार हुआ है। इसी तरीके से अगर आप चाहते कि आपका भी एग्जाम हंड्रेड टेन परसेंट गारंटी के साथ निकले, तो please join mock test, link description में मिल जाएगा, है ना। और मॉक टेस्ट अगर आप लेते तो बोनस के रूप में क्या मिलेगा, पहले नंबर समझ लीजिए कैसे रहेगा मॉक टेस्ट, इसको थोड़ा सा हम डिफाइन कर दें। मॉक टेस्ट सारे स्टूडेंट जरूर दें, टेस्ट देने से आपका लेवल पता चलेगा। थर्टी प्लस मॉक टेस्ट साठ साठ नंबर का सब रहेगा, साठ क्वेश्चन जैसे रहता है ना एग्जाम में कि साठ नंबर का रहेगा, और ठीक है ना, हिंदी और इंग्लिश दोनों माध्यम में जैसे इंग्लिश रहता है एग्जाम में। रिजल्ट ओरिएंटेड, ये बहुत बड़ी बात बोला मैंने, इस पर स्टार लगा देता हूँ, रिजल्ट ओरिएंटेड रहेगा। रैंकिंग भी सी होगा कि आपने टोटल मान लिया मेरे पास जितने भी बच्चे कोर्स परचेज किए हैं मॉक टेस्ट वाला, उसमें आप कितना रैंक पे आ रहे हैं, तो ये बहुत बड़ी बात है। अगर रैंकिंग अच्छा आ रहा है, रिजल्ट तो दिखाएगा ही, तीस पैंतीस छत्तीस साठ में बत्तीस लाया, अड़तालीस लाया, पचास लाया, पचपन, लेकिन रैंक भी होगा, तो ये बहुत बड़ा चीज़ है।
Hundred percent valuable exam oriented mock test रहेंगे। हाँ, पी वाई क्यू, सारा पी वाई क्यू जितना भी है वो सारा लगभग पच्चीस सौ से दो हज़ार पी वाई क्यू है, वो सारा आपको मिल जाएगा free of cost mock test में। ई बुक मिल जाएगा, word Excel Powerpoint का जो आपको बनाया हुआ है वर्क बुक, ई बुक वो बन जाएगा। Word Excel Powerpoint जो हम अच्छे से पढ़ाए हैं यूट्यूब पे, उसका सारा पीडीएफ मिल जाएगा। हिंदी में कोई वर्ड बनाने में प्रॉब्लम्स होता है तो उस वर्ड का इस पे सॉल्यूशन है, जैसे उर्फ कैसे लिखते हैं, मस्तिष्क कैसे लिखते हैं, मार्क्स कैसे लिखते हैं, इस वर्ड में बहुत सारा प्रॉब्लम आ रहा है, जाइए चेकआउट करिए। बहुत इसका प्राइस मात्र स्टूडेंट यहाँ पे फोर्टी नाइन रखे, ठीक है ना। बहुत सारे बच्चे को, जो बच्चे अट्ठारह नंबर तेरह नंबर ला रहे थे, अभी उनका नंबर काफ़ी अच्छा है। तो प्लीज़ आप जा, जेकर जाकर चेकआउट करिए। इसीलिए हम प्राइस इसका काफ़ी कम रखे हैं। आप नहीं तो प्ले स्टोर में जाइए और एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है ना। और नहीं तो फिर कम्युनिटी पोस्ट में डाला हुआ वहाँ पे जाइए, प्ले स्टोर पे इंस्टॉल करिए, आपको दिख जाएगा Bihar beltron से रिलेटेड। चलिए अब ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे, हम सोचे एक बार इन्फॉर्मेशन है बता दो, ठीक है ना। इसीलिए प्राइस मैं इसको कम रखा हूँ कि हर एक बंदा नाश्ता का पैकेट जो दो तीन समोसा दोस्त लोग के साथ खाते हैं उतना में आपका हो जाएगा काम। निम्नलिखित में से किस शॉर्टकट कुंजी का उपयोग विषय वस्तु चिपकाने वाले फंक्शन के लिए किया जाता है, बताइए। निम्नलिखित में से किस शॉर्टकट की कुंजी का उपयोग विषय वस्तु चिपकाने वाले पेस्ट कंटेंट फंक्शंस में किया जाता है? Which of the following is shortcut key used for the paste content function, बताइए क्या होगा। कंटेंट को पेस्ट करने के, देखो पेस्ट करना पेस्ट ही है, लेकिन कैसे कैसे क्वेश्चन घुमा रहा है बच्चा। कुछ लोग सोचेगा का कंटेंट मतलब का बोलना चाह रहा है भैया, ये पेस्टे करने, कंटेंट लिखा हुआ टेक्स्ट को कंटेंट बोलेंगे, जो आपने कॉपी की है उसी टेक्स्ट को कंटेंट बोलेंगे। जैसे मान लो कि तुम लोग जैसे अभी क्लास ले रहे हैं, तुम लोग क्लास लेते हो, लेकिन हम लोग यूट्यूबर लोग कैसे बात करेंगे, आपका कंटेंट बढ़िया नहीं था, तो समझ रहे हैं ना कंटेंट का मतलब। कुछ बच्चे ये भी नहीं समझ पाते, तो प्लीज़ जो बच्चे समझ लेते हैं उसके लिए टेंशन मत लीजिए, ठीक है ना। लेकिन जो नहीं, एकदम हम चाहते हैं कि जीरो लेवल का भी बच्चा अच्छे से सीखे। आज थोड़ा सा वॉल्यूम कम होगा, मैनेज कर लीजिएगा, थोड़ा सा हम ज़्यादा भूखेंगे तो फिर खांसने लगेंगे। <coughs> कौन सा डिवाइस आपके लोकल नेटवर्क और इंटरनेट के बीच ब्रिज का कार्य करता है, बताइए। कौन सा डिवाइस बताइए आपके लोकल नेटवर्क और इंटरनेट के बीच ब्रिज का कार्य करता है?
Which device act as a bridge between your local network and the internet, बताइए स्टूडेंट। तो कौन सा ब्रिज होता है? तो यहाँ पे होगा मोडेम। क्या होगा स्टूडेंट यहाँ पे? मोडेम। मोडेम जिसको पुराने जनरेशन में लोग, पुराने जनरेशन बोल रहे हैं, पुराने में लोग डोंगल भी बोल देते हैं। बात समझ में आ रही है? इसके मदद से इंटरनेट वही बोल रहा है, है ना, bridge between local network and internet, ठीक, कार्य करता, तो मोडेम कार्य करता। चलिए 47 नंबर बताइए स्टूडेंट, थोड़ा सा और ऊपर कर देते ताकि आपको चारों आंसर एक साथ दिखे। ठीक है, जवाब दीजिए। सारा स्टूडेंट कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए, है ना। चलिए बताइए, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प पतों के लिए, पतों मतलब एड्रेस के लिए, नाम के समाधान के लिए नामक सॉरी मानक शब्दावली और इसका उपयोग ज़्यादातर डोमेन नामों और आईपी पतों के लिए बीच रूपांतरित, ठीक है, मतलब रूपांतरित मतलब अंतराल बोल सकते हैं, बिटवीन के लिए किया जाता है। Which of the following is the standard है ना terminology for resolving names of addressing sorry address and is mostly use for conversion between domain and domain names and IP address. बताइए स्टूडेंट, इसका सही आंसर क्या होगा? ये होगा डोमेन नेम सिस्टम। क्या होगा यहाँ पे? डोमेन नेम सिस्टम, है ना। ज़्यादातर डोमेन नामों और आईपी के बीच में, मतलब बिटवीन में जो है ना पता लगाने का काम करता है डोमेन नेम और सिस्टम। चलिए डोमेन नेम समझते हैं ना, जैसे डॉट कॉम हो गया, डॉट ई डी यू हो गया, डॉट जी ओ बी हो गया, डोमेन नेम। डोमेन नेम से ही तो पता चलता है कि वेबसाइट किसका है, कि सी ओ एम है तो कॉमर्शियल है, डॉट जी ओ बी है तो गवर्नमेंट का है, डॉट मान लो कि ओ आर जी है तो कोई ऑर्गेनाइजेशन का है, ठीक है ना। मतलब बहुत सारा होता है स्टूडेंट यहाँ पे। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, जैसे डॉट कॉम लगाते हैं ना, वही डोमेन नेम कहलाता है। चलिए अब आगे 48 नंबर बताइए, बहुत इजी क्वेश्चन है एक्सेल का। एक्सेल में निम्नलिखित में से कौन सा सेल आइडेंटिफिकेशन सही है? सेल का आइडेंटिफिकेशन इसी जगह जगह पे सेल एड्रेस दे देगा, मतलब कोई अलग अलग वर्ड का यूज कर देगा। Which of the following cell identification correct, बताइए। तो देखो मान लो ऐसे हम कॉलम पहले बनाते हैं, ध्यान देना, ध्यान देना छात्र लोग, ठीक है ना। बोलिए, कुछ बच्चे बोलेंगे सर एक ही चीज़ को बार बार बताते हैं। हाँ बताते हैं, क्या करोगे, हमको एग्जाम पास करवाना है ना, ठीक है ना। हमको एग्जाम पास करवाना मेनली बच्चा को, ठीक है ना। और उस बच्चा को करवाना है ना जो जीरो लेवल का है, जो एकदम जीरो लेवल का है, उनका भी एग्जाम निकलवाना के रहना है, ठीक है ना। अब देखिए आप, जैसे ए वन, वन ए तो कभी होता नहीं, पहले हम ए वन होता है, बी वन होता है, बी टू होता है, इस तरीके, तो ये तो कभी हो नहीं सकता, वन ए तो कभी होगा नहीं, ये सही आंसर है, और ये भी नहीं होगा। तो इसका सही आंसर क्या होगा यहाँ पे, ये वाला थ्री नंबर है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस लैंग्वेज के लिए, अ, के लिए एक इंटरप्रेटर की आवश्यकता होती है? अब ये बताओ, बताओ सबसे पहले ये समझाओ, कोई बच्चा रट के गया है इंटरप्रेटर किस लैंग्वेज, और यहाँ पे लैंग्वेज का नाम चेंज कर देगा तो गड़बड़ाएगा कि नहीं? हैं, गड़बड़ाएगा ना जी। Which of the following language require an interpreter, गड़बड़ाएगा कि नहीं गड़बड़ाएगा बताइए। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। तो इंटरप्रेटर और कंपाइलर में क्या अंतर है? तो बताए थे आप लोग को कि interpreter line by line convert करता है, जबकि कंपाइलर पूरे इंटायर कोड को एक बार में कन्वर्ट करता है। तो इसका सही आंसर जो होगा ये हो जाएगा पाइथन, जो मेरा फेवरेट लैंग्वेज है पाइथन, क्योंकि हम सीबीएसई का बच्चा को पढ़ाते हैं पाइथन इलेवन ट्वेल्व का बच्चे, ठीक है। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सी स्प्रेडशीट की विशेषता है बताइए। Auto delete, auto subtract, auto sum, auto division, बताइए। एक्सेल से क्वेश्चन है। विशेषता मतलब features, auto sum automatic sum हो जाता नहीं। आप देखे होंगे माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल को खोलिए, जैसे यहाँ पे लेते हैं ten, thirty, twenty five, thirty, forty, अब इसको ऐड करना तो आप होम टैब में चल जाइए चला, उसके बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा, थोड़ा सा हम जूम करके दिखाई देते हैं, आप लोग भी क्या याद रखिएगा, ठीक। ये देखिए ऑटो सम दिख रहा है आप लोग को यहाँ पे होम टैब में एडिटिंग ग्रुप के अंदर ऑटो सम, ये भी याद रखना है, ठीक है ना, क्योंकि इस पे क्लिक कर दो, इंटर कर दो। कमेंट सेक्शन में बताइएगा ऑटो सम का शॉर्टकट की क्या होता है, ऑटो सम का शॉर्टकट की क्या होता है कमेंट बॉक्स में देखिए, ऑटो सम ऑटोमेटिक सम कर देगा।
देखो इसका शॉर्टकट की जो है ना मैं यहीं पे लिख देता है, अल्ट प्लस इक्वल टू होता है ना। चलिए अच्छा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि I P V four मतलब इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जन फोर एड्रेसिंग अधिकतम कितने अद्वितीय पतों की अनुमति देती है? What is maximum number of unique address does I P V four addressing allow? बताइए इसका क्या आंसर होगा। इसका जो सही आंसर होगा स्टूडेंट यहाँ पे ये होगा थर्टी टू। ये देखो यहाँ पे ये सही आंसर होगा। अगर ये रहता I P V six रहता तब ये सही आंसर हो जाता है ना, फोर्थ नंबर वाला। ठीक है, ठीक है। चलिए I P V जो सिक्स है ना वो फ्यूचर, I P V six जो है ना फ्यूचर के लिए बनाएगा कि ये एड्रेस फुल हो जाएगा तो उसके लिए फिर आए। चलिए निम्नलिखित में से कौन सी शॉर्टकट कुंजी का उपयोग सेव एज फंक्शंस के लिए किया जाता है? इससे आसान तो कोई क्वेश्चन ही नहीं है। तो इसका आंसर क्या होगा? एफ ट्वेल्व। ठीक है, एफ सेवन तो पता है बचपन से, ये सेव एज का शॉर्टकट की ये पता है, और ये तो बचपन से पता है स्पेलिंग एंड ग्रामर का है, स्पेलिंग एंड ग्रामर का। ठीक है, ये स्पेलिंग एंड ग्रामर। ठीक है, एफ नाइन तो शायद रिकैलकुलेट का होता है, पता नहीं किसका होता है। ठीक है, इसको रहने देते हैं, पता नहीं देखना होगा। अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प मेन मेमोरी की क्षमता को बढ़ाता है? कौन सा विकल्प? Which of the following increase the capacity of main memory? Main memory का कैपेसिटी को बढ़ाता है, तो इसका जो सही आंसर होना चाहिए है ना ROM. Main memory, main memory का मतलब हो गया टेम्पोररी मेमोरी, है ना, को कैपेसिटी को कौन बढ़ाता है? रॉम, जिसका फुल फॉर्म होता है रीड ओनली मेमोरी। ठीक है, याद रखिएगा, which of the following increase the capacity of main memory, main memory के कैपेसिटी को कौन बढ़ाता है? रोम। रोम मेन मेमोरी के कैपेसिटी को कौन बढ़ाता है? रोम। मेन मेमोरी के कैपेसिटी को कौन बढ़ाता है? रोम। VVI क्वेश्चन, ये आपको एग्जाम में आएगा, ठीक है, इसलिए मैं इतना प्रयास कर रहा था। MS Powerpoint में शुरुआत से स्लाइड शो देखने के लिए कुंजी दबाएं। बताइए कौन सा कुंजिया दबाइएगा? तो F5 होगा बच्चे। F5 किसका शॉर्टकट की है? स्लाइड शो लिख देते हैं slide show from beginning, B E G N I N G, ठीक है, ठीक है ना, समझिएगा। यही क्वेश्चन घुमा के पूछ देगा कि बताइए एफ फाइव, एफ फाइव जो शॉर्टकट की है किस ऑप्शंस के लिए प्रयुक्त है, और चार गो ऑप्शन दे देगा। तो आप तो जानते हैं स्लाइड शो दे देगा, स्लाइड शो फ्रॉम बिगिनिंग दे देगा, slide show from current slide दे देगा, slide show from last slide दे देगा। तो बताइए कंफ्यूज करिएगा कि नहीं? मानते ही शॉर्टकट किया, लेकिन पूरा भी याद होना चाहिए। हम आप लोग को स्टूडेंट एक तरह से चाहते हैं कि हर कोई इस बार किसी भी तरीके से ये जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं चाहते हैं कि इस बार मेरा सिलेक्शन होना चाहिए, और इस बार सीट भी थोड़ा सा अच्छा खासा है। हाँ, ज़्यादा बच्चा भी भरे वो मानते हैं, लेकिन सीट भी अच्छा खासा है और पढ़ने वाले स्टूडेंट कम है। सीट रहने से नहीं होता स्टूडेंट, वाकई में जो पढ़ाई करने वाले हैं, ठीक है ना, आ, आ, जो बच्चे पढ़ाई अच्छे से कर रहे हैं उनको मैं देख पा रहा हूँ, ठीक है ना, कि वो बने हुए रहते हैं, बना हुआ ही रहना होगा। टाइपिंग करना है, लेकिन टाइपिंग से पहले सीबीटी तक मतलब टाइपिंग तक पहुंचने के लिए सबसे पहले सीबीटी जरूरी है, और टाइपिंग प्लीज़ बना के रखिए, ठीक है ना। बहुत सारे बच्चे चौवालीस का टाइपिंग कर रहे हैं, पचपन का कर रहे हैं, अड़तीस का कर रहे हैं, बत्तीस का कर रहे हैं, कुछ अट्ठाईस का कर रहे हैं, करिए, लेकिन सीबीटी बना के रखिए। बात समझ में आ रहा ना? आप इतना सोचिए कि हमको इस बार एनी how CBT में पास कर देना है, और पास करने के बाद लगभग एक सप्ताह दस दिन का टाइमिंग मिलेगा। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प पंक्ति की ऊंचाई को सम-, समायोजित करता है ताकि हर एक मान पंक्ति का कॉलम में पूरी तरह से फिट हो जाए? Which of the following option adjust the row height so that each value fit perfectly in the row and column? तो auto fit window, no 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 no, auto fit row height, yes, this is right answer, second number is right. क्या बोला कि रो को हाइट को कैसे ऑटो फिट में बदला जाए, तो ये वाला, ये वाला, ये ऑप्शन सर कहाँ मिलेगा? तो सबसे पहले देखो ये कर, कर क्या रहा है, पहले हम ऐसा करते हैं ना, इसको कॉपी करके कोई दूसरा सीट में हम समझाने के लिए दूसरा सीट में ले चलेंगे। इसको हम कोई को बड़ा कर देते हैं, कोई को छोटा कर देते हैं, कोई को बहुत ज़्यादा बड़ा कर देते हैं, कोई को बहुत छोटा कर देते हैं। तो देखो ऐसे किए, इसको सेलेक्ट किए और होम टैब में चले जाइए और यहाँ पर फॉर्मेट में जाइएगा, और फॉर्मेट में जाने के बाद थोड़ा सा मैं जूम करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे लिखा हुआ ना जी ऑटो फिट रो हाइट, ये दिख रहा है आपको यहाँ पे, इसमें क्लिक कर देना। कौन से ग्रुप में? सेल ग्रुप में, फॉर्मेट के अंदर ऑटो फिट सेल साइज के अंदर, ठीक है।
चलिए यहाँ पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे auto fit row automatic fit कर देगा। ऑटो फिट कॉलम विड्थ भी इसी में था, है ना, कॉलम को फिट करता था। चलिए सही समझ में आ गया स्टूडेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस शॉर्टकट कुंजी का उपयोग रीडू फंक्शंस के लिए यूज किया जाता है? वेरी वेरी इजी क्वेश्चन, आसान। तो रीडू जो है ना कंट्रोल वाई से होता है, कंट्रोल सी से तो पता है कॉपी होता है, ये तो बचपन में आप लोग को पढ़ाए थे। कंट्रोल वाई से रीडू होता है, कई बार इसको रिवर्स भी लोग बोलते हैं। कंट्रोल जेड से अंडू होता है और कंट्रोल पी से प्रिंट होता है। हम जानते हैं कि आप पहले से जानते हैं, फिर भी हम लिख दे रहे हैं कि दिमाग में छपते रहना चाहिए, है ना। चलिए, निम्नलिखित में से किसे कॉलम चार्ट के रूप में भी जाना जाता है? बताइए। कॉलम चार्ट के रूप में which of the following is known as column chart. Chart के बारे में कितने लोग जानते हैं? समोसा चाट, पापड़ी चाट का बात नहीं कर रहे हैं, यहाँ पे column chart, bar chart, pie chart, ये सब के बारे में बात कर रहे हैं। देखो कॉलम चार्ट के रूप में अगर दूसरे को बोला जाए तो हम लाइन चार्ट को तो बोल नहीं सकते हैं, हायरार्की चार्ट को बोल नहीं सकते हैं, पाई चार्ट गोलाकार ऐसा होता है, तो बार चार्ट को बोल सकते हैं। देखो कॉलम चार्ट देखो कैसे रहता है, कॉलम चार्ट वर्टिकल फॉर्मेट में रहता है और बार हमेशा रो में रहता है। ऐसे देखो ऐसे रहता है, ये देखो समझा देते हैं। ये बार चार्ट हो गया, ये कौन सा चार्ट हो गया? बार चार्ट, ठीक है, ये वाला। और ये कौन सा चार्ट हो गया? ये column chart, C O L U M N, column chart. तो वही बोल रहा है कि which of the following also known as column chart. तो कॉलम चार्ट के बारे में तो कॉलम चार्ट है ही है, तो इसको हम बोल सकते हैं, इसमें तो यही आंसर है, यही आंसर हो जाएगा बार चार्ट, ठीक है। चलिए मतलब first is the right answer, ठीक है। थोड़ा सा इंक का चार्जर खत्म हो गया। बताइए कोबोल लैंग्वेज किस वर्ष डिजाइन किया था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, उन्नीस सौ उनसठ में। कब क्या था? उन्नीस सौ उनसठ। इसका सही आंसर ये हो जाए, ठीक है। चलिए कोबोल जो है, जैसे सी प्लस प्लस एक लैंग्वेज है ना, उसी तरीके से कोबोल भी एक प्रकार का क्या है? लैंग्वेज है। बात समझ में आ रहा है कि यहाँ पे कोबोल भी एक प्रकार का क्या है? लैंग्वेज है। कोबोल भी एक प्रकार का क्या है? लैंग्वेज है। तो किस वर्ष आया था? उन्नीस सौ उनसठ में, ठीक है। चलिए डॉट मैट्रिक्स और बैंड प्रिंटर्स किस प्रकार का प्रिंटर है बताइए। डॉट मैट्रिक्स और बैंड किस प्रकार का printer? What type of printer are dot matrix and band printer? तो ये जो है ना एक प्रकार का, देखो दो टाइप का एक प्रिंटर होता है, एक इंपैक्ट प्रिंटर होता है, एक नॉन इंपैक्ट प्रिंटर होता है। तो ये जो है इंपैक्ट प्रिंटर के अंतर्गत आता है, ठीक है। चलिए समझ में आ रहा है स्टूडेंट, यहाँ पे हम आपको बार बार बता रहे हैं कि देखिए जो बच्चे अभी पंद्रह नंबर अट्ठारह नंबर लाते थे ना, वो अच्छा कर पा रहे हैं। आप लोग भी जो है ना मॉक टेस्ट को ज्वाइन करिए, एप्लीकेशन डाउनलोड करिए स्टूडेंट, उसमें आपको मॉक टेस्ट मिलेगा, कभी भी किसी भी टाइम दे सकते हैं। जब देना स्टार्ट करिएगा टाइम ही, तभी टाइम ही स्टार्ट है, जब जागो तब सवेरा, ऐसा बनाया हुआ है। जाइए मॉक टेस्ट लीजिए, बहुत यकीन मानिए कि आपको वैल्यूएबल कंटेंट मैं दे रहा हूँ। फोर्टी नाइन रुपीज़ जो है ना, कहीं आपको अगर अगर पुराने व्यूअर है तो प्लीज़ टेस्ट जरूर दीजिए, पढ़ाई कीजिए, टेस्ट दीजिए, परफॉर्मेंस देखिए और क्या है देखिए किस में ज़्यादा गलती हो रहा है उसको बढ़िया से पढ़िए। और नए व्यूअर हैं तो प्लीज़ प्लीज़ आप लोग जाइए, हम इतना रिक्वेस्ट इसलिए कर रहे हैं कि इसका प्राइस इतना भी ज़्यादा नहीं है कि आपको अफोर्ड नहीं कर पाइएगा, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, जाइए आप बहुत खुश हो जाएंगे, अच्छे से मैं बनाता हूँ स्टूडेंट। निम्नलिखित में से कौन सा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है बताइए। तो देखो सिस्टम सॉफ्टवेयर, सिस्टम यूटिलिटी एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं, ऑपरेटिंग सिस्टम भी नहीं है, लोडर और एक इमेज एडिटर। तो इमेज एडिटर क्या है, एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, इमेज को एडिटिंग। लोडर जो है ना ये भी एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं है, ठीक है ना। ये क्या है, इमेज एडिटर एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। I hope समझ पाए होंगे। अगर प्योर ढंग से तैयारी करना चाहते हैं तो इस मेरे चैनल पे जाइए और पूरा वीडियो को आप विजिट करिए। यहाँ तक स्टूडेंट प्लेलिस्ट बनाया हुआ है, आप जाइए और जाकर देखिए, बात समझ में आना, पूरा प्लेलिस्ट इसमें मिल जाएगा। यहाँ पे साठ से सत्तर घंटा, मैं जूम करके थोड़ा सा दिखा देता हूँ, ये पूरा साठ से सत्तर घंटा कौन घंटे पूरा खंगालिए, नहीं एग्जाम निकलेगा तब आप बोलिए, बात समझ में। लेकिन हाँ थोड़ा शिद्दत से पढ़ाई करनी होगी, ठीक है ना। इन्हें कि मैंने बोल दिया और आपका नहीं, मैंने इसको बनाने में हंड्रेड परसेंट दिया हुआ है कि जो बच्चे कहीं से परचेज किए हैं कोर्स ना, उससे भी वैल्यूएबल कंटेंट है। ये मत सोचिएगा कि आपने सर यूट्यूब पे नहीं, यूट्यूब पे भी मैं पढ़ा रहा हूँ, एकदम शिद्दत से पढ़ा रहा हूँ कि एग्जाम नहीं निकलेगा तो ये मेरी गारंटी है कि मैं कंटेंट सही नहीं दिया। लेकिन अगर एग्जाम निकल जाएगा और पढ़ाई अगर अच्छे से किए होंगे तो हंड्रेड टेन परसेंट मैं बता रहा हूँ, क्योंकि डेटा एंट्री ऑपरेटर का एग्जाम है और एम एस वर्ड से हर क्वेश्चन को लगभग सबसे ज़्यादा क्वेश्चन करवाने वाला मैं ही हूँ स्टूडेंट beltron का। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हम अलविदा चाहते हैं स्टूडेंट। Thank you.